नमस्कार दोस्तों, AutoCAD के लेक्चर में आपका स्वागत है। चलिए आज नया कमांड सीखेंगे AutoCAD में दोस्तों। ओपन कर लेते हैं फाइल को। तो दोस्तों आज का जो हमारा कमांड रहेगा इसमें separate, clean, सेल, चेक और जो ये दोनों बच जाएगा आपका convert to solid, convert to surface, इस पे बेस्ड रहेगा दोस्तों। ठीक है, तो इसको समझने के लिए दोस्तों सबसे पहले separate वाला पे क्लिक करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो व्यू को हम लोग थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। ठीक है, और एक डायग्राम हम लोग ड्रॉ करते हैं सपोज सिलेंडर का। इसी के ऊपर एक स्फीयर ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, थोड़ा सा डाया छोटा करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए ये ड्रॉ हो गया। और एक सेम इसी तरह एक ड्रॉ कर लेते हैं और हम लोग। ठीक है, और स्फीयर ऊपर में लेते हैं, दोनों separate है और इसमें दोनों एक है, लेकिन ऑब्जेक्ट दोनों अलग अलग सेलेक्ट हो रहा है दोनों में, देखिए। ठीक है, अब क्या करते हैं, दोनों में हम यूनियन कमांड अप्लाई करते हैं। सेलेक्ट कर लेते हैं इसको, सिंगल हो चुका है। इसमें भी यूनियन ऑब्जेक्ट करते हैं, इसमें भी देखिए सिंगल हो चुका है। ठीक है, बस दोनों में अंतर है, इसमें क्या है, एक ही वॉल्यूम में वो कंटेंट है आपका। ठीक है, और इसमें जो है आपका दोनों अलग अलग वॉल्यूम में कंटेंट है आपका। तो Separate Command दोस्तों क्या करेगा, यहाँ पे अगर कोई फिजिकली डिस्टेंस ऑब्जेक्ट है आपका, दोनों अलग अलग ऑब्जेक्ट है लेकिन यूनियन से कंबाइन है और दोनों डिफरेंट डिफरेंट वॉल्यूम में है, तो उसको दोनों separate कर देगा। इसको सिलेक्ट करते हैं, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, एस्केप एस्केप पर दबाते हैं तो देखिए दोनों को यहाँ अलग कर दिया। ठीक है, अब इस पर अप्लाई करते हैं, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर दिए, एस्केप एस्केप, तो इसमें देखिए वो अप्लाई नहीं हुआ दोस्तों। तो यही डिफरेंस है दोस्तों कि अगर आपका सेम वॉल्यूम में अगर कंटेंट है आपका दोनों मटेरियल, ठीक है, तो वो उसको अलग अलग separate नहीं करेगा, लेकिन फिजिकली जब दोनों यहाँ पे अलग है तो उसको वो separate कर देगा दोस्तों। क्लियर है। अगला आता है मेरा यहाँ पे Clean. ठीक है, Clean Command दोस्तों क्या करेगा, सपोज इस पे कुछ हम ऑब्जेक्ट को स्केच करें, ठीक है, ये ड्रॉ कर लिए और इसको सपोज हम इनप्रिंट कर लेते हैं।
इलिप्स, ठीक है, इसको यस कर लेते हैं, इंटर मारते हैं, ठीक है, ये इम्प्रिंट है। तो किसी भी सॉलिड ज्योमेट्री में कुछ भी अगर एक्स्ट्रा काम आप कर रहे हैं फर्दर, वो सबको फाइनली आपको हटाना है, क्लीन करना है, तो उसके लिए Clean Command है, ठीक है। इसको सेलेक्ट करते हैं, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करते हैं, एस्केप एस्केप। तो इसमें देखिए आप सेलेक्ट करते हैं तो ये हटाया नहीं दोस्तों, ठीक है। इस कमांड का हालांकि यही मतलब है, लेकिन जब आप AutoCAD के ओल्डर वर्जन में काम करेंगे तो उसमें ये वाला कमांड आपको काम करेगा दोस्तों, ठीक है, क्लीन वाला कमांड। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला ड्रॉ करते हैं हम दोस्तों यहाँ पे एक बॉक्स। फर्स्ट पॉइंट ये देते हैं और ये देते हैं सपोज हम यहाँ पे टेन कॉमा टेन, ठीक है। अब इस सेल को सेलेक्ट करते हैं, थ्री डी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किए। अब बोलेगा फेस, जिस फेस में आपको सेल प्रोवाइड करना है, सपोज टॉप फेस में करना है, इसको सेलेक्ट कीजिए, ठीक है, एंटर मारिए। अब ऑफसेट डिस्टेंस सपोज हम रख देते हैं यहाँ पे वन, एंटर मारिए। तो देखिए फिर इधर बाहर वाले surface से वन ऑफसेट लेके आपका इसको सेल कर दिया दोस्तों, देखिए, ठीक है। चलिए एग्जिट करते हैं। यहाँ तक क्लियर है ये वाला सेल वाला कॉन्सेप्ट। अगला आता है मेरा चेक। चेक दोस्तों क्या करेगा, कोई भी आप थ्री डी ज्योमेट्री जो बनाए वो वैलिडेट है कि नहीं उसको चेक करेगा। सपोज इसको हम सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ देखिए लिखा आ गया the object is valid shape manager solid, ठीक है। अब सपोज इसमें क्या करते हैं, एक हम surface को ड्रॉ करते हैं। सपोज एक लाइन के द्वारा एक लाइन हम बना दिए, ठीक है। अब इसको हम लोग यहाँ पे करते हैं प्रेस पुल, ठीक है। अब ये क्या है, ये आपका surface है, ठीक है। अब इसमें हम चेक करेंगे, सपोज इसको हम सेलेक्ट किए हैं तो यहाँ लिखा गया three D solid must be selected, मतलब ये आपका सॉलिड फिगर नहीं है दोस्तों, ठीक है। इंटर मारते हैं, चलिए बाहर निकलते हैं। अब अगला मेरा आता है यहाँ पे नीचे convert to solid, convert to surface. Surface पे क्लिक करते हैं क्योंकि ये अभी सॉलिड है मेरा, इसको हम surface में कन्वर्ट करेंगे। इसको सेलेक्ट करते हैं, इंटर मारते हैं, तो देखिए अभी ये surface में कनेक्ट हो चुका है। इसका देखिए बाउंड्री जो है आपका एज अ surface हाईलाइट हो रहा है और यहाँ पे लिखा भी रहा है surface दोस्तों। इसको मॉडल चेक करते हैं, देखिए।
और इसको सेलेक्ट करते हैं तो नहीं करने देगा। यहाँ लिखा गया ना three D solid must be selected, मतलब ये अभी surface में है दोस्तों, ठीक है। अब इसी surface को हम solid में वापस लाना चाहते हैं तो यहाँ पे पहला वाला क्लिक कर लीजिए, convert to solid, इसको सेलेक्ट कर लीजिए, एंटर मारिए, तो देखिए ये भी solid में आ गया है। और मॉडल चेक अगर हम करेंगे तो यहाँ देखिए लिखा गया the object is valid shape manager solid दोस्तों, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। तो होप ये वाला जो कॉन्सेप्ट है आपका दोनों सॉलिड एडिटिंग वाला यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों। उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया दोस्तों तो Subscribe आइकन पे क्लिक करके Subscribe करें। कंप्लीट AutoCAD का 3D और 2D video देखने के लिए दोस्तों यहाँ पे दिए गए प्लेलिस्ट पे क्लिक करके आप उसे देखें दोस्तों, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।